Tokyo Paralympic में भारत के पैराशूटर सिंहराज अडाना ने ब्रॉन्ज मेडल जीत इतिहास रच दिया। अडाना ने पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में ये ब्रॉन्ज मेडल जीता और इसके साथ ही इन पैरालंपिक खेलों में भारत की मेडल संख्या आठ हो गई है, जो कि पैरालंपिक खेलों के इतिहास में उसका अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। और असाका शूटिंग रेंज में खेले गए फाइनल में सिंहराज अडाना और चीन के लू सियोलोंग के बीच अंतिम पलों तक कड़ा संघर्ष देखने को मिला, लेकिन अंत में सिंहराज ने दबाव के बीच शानदार खेल का प्रदर्शन किया और 216.8 के स्कोर के साथ ब्रॉन्ज मेडल पर निशाना साधा। भारत में पाँच दिनों बाद चालीस हजार से कम कोरोना संक्रमण के मामले सामने आए और मौतों का आंकड़ा भी कम हुआ है। आज सुबह स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ताज़ा आंकड़ा जारी किया गया और मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटे में 30,941 नए कोरोना केस सामने आए और वहीं 350 लोगों की कोरोना के चलते जान चली गई और वहीं 24 घंटे में 36,275 लोग कोरोना से ठीक भी हुए, यानी कि कल पाँच हजार छह सौ चौरासी एक्टिव केस कम हो गए। देश में कोरोना से मृत्यु दर एक दशमलव चौंतीस फीसदी है, जबकि रिकवरी रेट सत्तानवे दशमलव इक्यानवे फीसदी और वहीं एक्टिव केस एक दशमलव पंद्रह फीसदी। कोरोना एक्टिव केस मामले में दुनिया में भारत अब दसवें स्थान पर है। कुल संक्रमितों की संख्या के मामले में भारत दूसरे स्थान पर है, जबकि अमेरिका, ब्राजील के बाद सबसे ज्यादा मौत भारत में हुई है। देश में जानलेवा कोरोना वायरस को खत्म करने के लिए टीकाकरण कार्यक्रम चलाया जा रहा है और सरकार ने टीकाकरण को और तेज करने की दिशा में नई योजना बनाई है। सरकार की योजना है कि सितंबर और अक्टूबर तक ज़्यादा से ज़्यादा आबादी को वैक्सीन की कम से कम पहली डोज दे दी जाए और टीकाकरण की बढ़ती गति और बेहतर आपूर्ति के साथ सरकार उम्मीद कर रही है कि कुछ राज्य अक्टूबर तक आबादी के एक महत्वपूर्ण अनुपात को एक खुराक के साथ कवर कर लेंगे। हालाँकि सरकार ने आशंका जताई है कि यूपी और तमिलनाडु जैसे राज्यों में टीकाकरण कवरेज में ज़्यादा वक्त लग सकता है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने आगे कहा कि केंद्र सरकार देश भर में कोविड 19 टीकाकरण की गति को बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध है और मंत्रालय ने यह भी कहा कि अधिक टीके की उपलब्धता राज्यों को बेहतर टीका आपूर्ति के माध्यम से टीकाकरण की गति को तेज किया गया है और राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत केंद्र सरकार राज्यों को निःशुल्क टीका मुहैया करा रही है।
तालिबान की डेडलाइन खत्म होने से 24 घंटे पहले ही अमेरिकी सैनिकों ने अफगानिस्तान की धरती छोड़ दी और 31 अगस्त यानी कि आज की डेडलाइन थी, मगर आधी रात को ही अमेरिका ने अपने सैनिकों को अफगानिस्तान से वापस बुलाने का फैसला किया। अफगानिस्तान को उसके हाल पर छोड़कर अमेरिका ने तो अपने हाथ खींच लिए, लेकिन अफगानिस्तान के बाद से जो हालत है उसे दुनिया भर में चिंता है। अमेरिकी सेना ने की वापसी हो गई है, लेकिन वापसी से पहले अमेरिकी सेना ने कई उन विमानों को किसी काम के लायक नहीं छोड़ा है जो अफगानिस्तान में तैनात किए गए थे। हामिद करजई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ऐसे तिहत्तर विमानों को बेकार कर दिया गया, अब वो विमान कभी नहीं उड़ पाएंगे। और इसके अलावा अफगानिस्तान में मौजूद रॉकेट डिफेंस सिस्टम को भी अमेरिकी सेना ने नष्ट कर दिया है, अब इनका इस्तेमाल नहीं हो पाएगा। और इसके अलावा उन गाड़ियों को भी अमेरिकी सेना ने नष्ट कर दिया जो हथियारों से लैस थी। अफगानिस्तान छोड़ने के बाद अमेरिका का बड़ा बयान सामने आया। अमेरिका ने साफ और कड़े शब्दों में कह दिया है कि जो अफगान अपने देश से निकालना चाहते हैं उनके लिए कोई डेडलाइन नहीं है। अमेरिकी विदेश मंत्री दूसरे देशों के साथ मिलकर अमेरिकी अफगानी या अन्य किसी देश के नागरिकों को निकालने का काम जारी रखेंगे। यानी कि अफगानिस्तान में फंसे लोग अगर बाहर निकलना चाहते हैं तो अमेरिका उनकी हर संभव मदद करेगा और उनके लिए कोई डेडलाइन नहीं है। हालांकि अमेरिका ने अफगानिस्तान से अपने सैनिकों को पूरी तरह निकाल लिया। अब अफगानिस्तान पर पूरी तरह से तालिबान का कब्जा है। 30 अगस्त की देर रात करीब एक बजे आखिरी अमेरिकी विमान ने उड़ान भरी और अमेरिका ने अपने सैनिकों को पूरी तरह निकालने के लिए 31 अगस्त तक की समय सीमा तय की थी।